असलम्लेकों मेर्वान वेलकम तो में चैनल स्टूनेट आज हम स्टार्ट करेंगे कॉस्ट नमबर एट एक्साइए 6.2 फाइंड करना है मीडियन कॉस्टन में गिवन है गूर्प डेटा है गूर्प डेटा में हमारे पस क्या है बैसिकली टू सीरीज हैं डिस्क्रीज सीरीज सीरीज में हमारे से पस थ्री स्टेप्स हैं फिर्स्ट हम क्या करेंगे डेटा को अर्रेंज करेंगे इन एसंदिंग ऑर ठिक है इरेंग और एक्सा करेंगे अजब्यक什么 attempts फाइंगे X भी गीवन है और Frequency भी गीवन है Data को सबसे पहले क्या करेंगे? Arrange करेंगे Data already arranged है हम क्या करेंगे? Cumulative Frequency करेंगे Cumulative Frequency कैसे find करते है? First Frequency, as it is आज जाती है 3 previous Frequency को next Frequency के साथ add करते जाएंगे 3 plus 8, 11 11 plus 5, 16 16 plus 3, 19 19 plus 1, 20 जब हम इस Frequency का सम करेंगे तो हमेरे पास आज़ागर 20 Cumulative Frequency और यह जो टोटल Frequency है इस यह जो है last time same होनी जोगी है अब इसका बात क्या करेंगे? हम Formula पूट करेंगे Formula हम यहाँ पे लिख लेते हैं ठीक है? अब देखें Number of Observation हमारे पास क्या है? Even Formula वही यूज़ होगा जो हमने Individual Series के लिए यूज़ किया है Formula क्या होगा? N by 2 Sorry, 1 by 2 into N by Observation ठीक हो गया यह हमारे पास Formula है यह फर्मुला हम यहाँ पर Mention भी किया हुआ है ठीक है? अब इसमें क्या करेंगे? हम Values को Пूट करेंगे अब देखें कोउनलोटिय फेक्वेस्टिह हम धुं माझें जरुट अनधे के आहां बाहम हरने के बाद पाफिय फेक्वेस्टिह हमिने शहाँ अपे बीच्वेस्टिह अख़ैंगи 1 by 2 into n हमारे पास क्या है 20 यानि कि number of observation 20 divided by 2th plus 20 divided by 2 plus 1 observation ठीक हो क्या क्या जागा 1 by 2 10 plus 11 observations ठीक है क्या जाएंगी observations अब देखिए जो हमारे पास 10th and 11th observation है इसको हमने community frequency में देखने हैं अब 10th and 11th observation कहां पे लाए करी है ठीक है यहां पे 10th and 11th observation हमारे पास यहां पे लाए करी है 3 से onward यानिकि 4 to 11 तक जो observation है वो 11 में लाए करेंगी 12 to 16 तक observation 16 में लाए करेंगी 17 to 19 observation यहां पे लाए करेंगी और 20th observation यहां पे लाए करेंगी ठीक है यहां पे लाए करी है तो हम क्या लेंगी एक्स ले लेंगे क्या आजएगा 2 आजएगा यहां पे हम लिखते हैं 1 by 2 2 अब देखें 11th observation exact value है यहां पे लाए करी है एक्स हमार रपस क्या आजएगा 2 plus 2 1 by 2 2 plus 2 4 4 divided by 2 2 is a 4 यह हमार पास आजएगा है median ठीक हो गया फोर एक्जेम्पल अगर यहां पे हमार पास आजएथा 15 फोर एक्जेम्पल अगर यहां पे हमार पास आजएथा 15th observation 15th observation हमारे पास कहां पे लाए कर देती यहां पे 11 से और 16 जो observation है वो यहां पे लाए कर दे ठीक हो कि अगर हमारे पास आजाता 18th observation एइटीनथ observation कहां पे लाए कर देती यहां पे 16 से ओनवड 17 019 observation यहां पे था हमने फांड किया median डिस्क्रियर सीरीज के लिए basically डिस्क्रियर सीरीज में हमरे पर क्या स्टैप्स है first हम क्या करेंगे डिटा को अरेंज करेंगे ascending order find करेंगे community frequency उसके बाद हम क्या करेंगे find करेंगे median observation by using cumulative frequency ठीक है यानि कि हमने median तो find कर लिया है अब इसमें जो observation आ रही है वो हम किसको use करते हैं find करेंगे community frequency community frequency को use करते हैं हम median को find करेंगे लेकिन जो observation जहां पर like कर रही होगी उसके corresponding हम x की values ले लेंगे ये था हमारा आज का lecture उमीद है स्टैट्स आप लोगों को समझ आगी होगी समझ आगी है तो मुझे किपन सेक्शन में जूरूर बिताएगा ओके सुरेंट अलाह अफीज